नमस्कार, स्वागत है आपका टी टाइम बुलेटिन में। मैं हूँ आपके साथ प्रिया तिवारी। शुरुआत करते हैं खबरों की। अलीगढ़ में जहरीली शराब से हुई मौतों के लिए जिम्मेदार मुख्य आरोपी और एक लाख का इनामी बदमाश ऋषि शर्मा आखिरकार पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। रविवार को पुलिस ऋषि शर्मा को गिरफ्तार कर उससे पूछताछ में जुटी हुई है। कहा जा रहा है कि ऋषि शर्मा अवैध शराब से जुड़े कई सफेद पोशों के नामों का खुलासा कर सकता है। जहरीली शराब कांड में अब तक पुलिस ने 40 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं गौरतलब है कि जहरीली शराब पीने से अब तक 101 शवों का पोस्टमार्टम हो चुका है, जिसमें से 40 लोगों की शराब पीने से मौत की सीएमओ ने पुष्टि की है। वहीं इस मामले में अब तक पचास हजार के इनामी विपिन चौधरी और पच्चीस हजार के इनामी आरोपी नीरज चौधरी और कुल छह इनामी शराब माफियाओं सहित 40 आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताछ के बाद उन्हें जेल भेज दिया गया है। वहीं अब एक लाख का इनामी शराब तस्कर ऋषि शर्मा भी पुलिस की गिरफ्त में है। ऋषि शर्मा पर जमीन कब्जे के भी कई आरोप हैं। भारत और चीन के बीच सीमा विवाद पर बातचीत को अब एक साल हो गया है। बीते साल मई के महीने में पूर्वी लद्दाख में सीमा विवाद का मुद्दा सुलझाने के लिए दोनों देशों ने बातचीत शुरू कर दी थी, लेकिन अब तक कोई नतीजा नहीं निकला है। एक साल में भारत चीन के बीच कूटनीतिज्ञों और सैन्य अधिकारियों के बीच 11 दौर की बातचीत हुई है। 9 अप्रैल को 11वीं कमांडर लेवल की मीटिंग एलएसी पर पूर्वी लद्दाख के चुशूल बीपीएम हट में करीब 13 घंटे चली थी। दोनों पक्षों ने पूर्वी लद्दाख में एलएसी पर डिस्टेंसमेंट से संबंधित शेष बचे मुद्दों के समाधान के लिए विस्तृत विचार विमर्श किया था। बैठक के बाद रक्षा मंत्रालय ने बयान जारी कर कहा था कि दोनों देश संयुक्त रूप से जमीन पर स्थिरता बनाए रखने, किसी भी नई घटनाओं से बचने और संयुक्त रूप से सीमा क्षेत्रों में शांति बनाए रखने के लिए सहमत हुए हैं। इसी साल 24 जनवरी को नवे दौर की मीटिंग के बाद भारत चीन दोनों देशों ने पैंगोंग त्सो लेक से सटे इलाकों में डिस्टेंगमेंट कर लिया है, लेकिन अभी भी कुछ विवादित इलाकों में डिस्टिंगमेंट के साथ पूरी तरह से डी एस्केलेशन होना बाकी और इसी मुद्दे पर दोनों देशों के सैन्य कमांडर्स ने बातचीत जारी रखी है। वहीं कोरोना वायरस लगातार अपना रूप बदलकर और खतरनाक होता जा रहा है। आए दिन इसके नए वेरिएंट सामने आ रहे हैं। अब इसका एक और खतरनाक वेरिएंट भारत में मिला है। यह इतना खतरनाक है कि इससे संक्रमित होने के सात दिनों के अंदर ही मरीज का वजन कम हो जा सकता है। वहीं पहले भी ये वेरिएंट ब्राजील में मिला था, वहां से इसके एक ही वेरिएंट के भारत आने की पुष्टि की गई थी। हालाँकि अब वैज्ञानिकों का कहना है कि ब्राजील से कोरोना वायरस के दो वेरिएंट भारत आए हैं। दूसरे वेरिएंट का नाम भी B one one two eight two है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वैज्ञानिकों ने इस वेरिएंट का परीक्षण एक चूहे पर किया है। इसके परिणाम चौंकाने वाले थे। वैज्ञानिकों को पता चला है कि संक्रमित होने के तुरंत बाद ही सात दिन के अंदर ही इसकी पहचान की जा सकती है। यह इतना खतरनाक है कि यह मरीज के शरीर का वजन सात दिनों के अंदर ही कम कर सकता है। इसके साथ ही डेल्टा वेरिएंट की तरह ही ये भी एंटीबॉडी क्षमता को कम कर सकता है। बढ़ते अगली खबर की ओर, वित्त मंत्रालय कल income tax का नया पोर्टल लॉन्च करने जा रहा है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने शनिवार को इस बात की जानकारी देते हुए कहा है कि नया पोर्टल सोमवार से लाइव हो जाएगा। हालाँकि इस पोर्टल पर नया TaxPaymentSystem 18 जून को लॉन्च होगा। साथ ही बोर्ड ने कहा है कि पोर्टल के साथ ही इसका ऐप भी रिलीज किया जाएगा। आपको बता दें कि मौजूदा पोर्टल में टैक्स भरने की तय तारीख के करीब इसके कामकाज में दिक्कतें आने के वाक्य देखे जाएँगे और सीबीडीटी ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि उसका income tax का नया पोर्टल कल से लाइव भी हो जाएगा। हालाँकि टैक्स पेमेंट का नया सिस्टम और उसका मोबाइल ऐप एडवांस टैक्स जमा करने की तारीख के बाद 18 जून से एक्टिवेट हो जाएगा, जिससे कि किसी भी करदाता को परेशानी का सामना न करना पड़े। साथ ही उसने अपने बयान में कहा है कि टैक्स पेमेंट के नए सिस्टम का आदी होने में करदाता को कुछ समय लग सकता है। हम चाहते हैं कि इस्तेमाल करने से पहले सभी करदाता इसके फीचर्स को अच्छी तरह से समझ लें। हम अपने सभी करदाताओं और शेयरधारकों से income tax का नया पोर्टल लॉन्च होने के बाद शुरुआत में धैर्य बनाए रखने की अपील करते हैं। ये एक बहुत बड़ा बदलाव है और टैक्स पेमेंट के नए सिस्टम समेत इसके अन्य सभी फीचर्स भी जल्द ही रिलीज कर दिए जाएंगे। सरकारी तेल कंपनियों ने आज के ईंधन के नए दाम जारी कर दिए हैं। घरेलू बाजार में पेट्रोल डीजल के रेट में बढ़ोतरी हुई है। एक दिन की राहत के बाद आज दोनों ही ईंधन यानी पेट्रोल डीजल और महंगा हो गया है। घरेलू बाजार में डीजल का रेट उनतीस पैसे प्रति लीटर जबकि पेट्रोल का दाम सत्ताईस पैसे प्रति लीटर बढ़ गया। और दिल्ली के बाजार में आज पेट्रोल पंचानबे दशमलव जीरो तीन रुपए प्रति लीटर है जबकि डीजल पचासी दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर पहुंच गया है। सरकारी तेल कंपनियों ने एक दिन में पहले पेट्रोल डीजल के रेट में बदलाव नहीं किया था। दिल्ली के बाजार में पेट्रोल चौरानबे दशमलव सात छह रुपए प्रति लीटर है जबकि डीजल पचासी दशमलव छह छह रुपए प्रति लीटर पर टिका रहा। वहीं चार जून को पेट्रोल सत्ताईस पैसे प्रति लीटर और डीजल अट्ठाईस पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ था। वहीं इससे पहले गुरुवार और बुधवार को भी ईंधन की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया था।
वहीं दिल्ली के जीबी पंत अस्पताल ने एक विवादित फरमान जारी कर दिया है। अस्पताल ने आदेश दिया है कि सभी नर्सिंग स्टाफ बातचीत के लिए केवल हिंदी या अंग्रेजी में बात करेंगे, बाकी भाषा में बात करने पर वे कार्रवाई के लिए तैयार रहें। अब इस मामले में कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने दखल दी है। राहुल ने कहा है कि मलयालम भी उतनी ही भारतीय भाषा है जितनी की कोई और भाषा। भाषाओं के नाम पर भेदभाव बंद किया जाना चाहिए। दरअसल अस्पताल को एक शिकायत मिली थी कि नर्सिंग स्टाफ अपने राज्य या लोकल भाषा में बात करते हैं, जिसके कारण मरीजों को असुविधा होती है। बढ़ते अगली खबर की ओर, पश्चिम बंगाल के कांथी में बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी और उनके भाई सौमेंदु अधिकारी के खिलाफ केस दर्ज हुआ है। तृणमूल कांग्रेस ने दोनों नेताओं पर नगरपालिका से राहत सामग्री चोरी करने का आरोप लगाया है। इसी सिलसिले में एफआईआर दर्ज की गई है। बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले शुभेंदु अधिकारी टीएमसी को छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे। उन्होंने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के खिलाफ नंदीग्राम सीट से चुनाव लड़ा था और ममता को करारी मात भी दी थी। चुनाव परिणाम के बाद से ही बीजेपी नेताओं और टीएमसी के बीच मतभेद साफ तौर पर दिख रहा है। आपको बता दें कि बीजेपी ने नंदीग्राम से विधायक और कभी ममता बनर्जी के करीबी रहे शुभेंदु अधिकारी को पश्चिम बंगाल विधानसभा में विपक्ष का नेता चुना है। केंद्र ने उनके पिता शिशिर अधिकारी और भाई दिव्येंदु अधिकारी को वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा भी दे रखी है। दक्षिण पश्चिम मानसून भारत में 3 जून को दस्तक दे चुका है। ये धीरे धीरे देश के उत्तरी हिस्सों की ओर बढ़ रहा है। इस मानसून के प्रभाव के कारण कुछ उत्तरी राज्यों में भी बारिश की संभावना बनी हुई है। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार राजस्थान और यूपी के कई हिस्सों में रविवार को बारिश होने का अनुमान लगाया जा रहा है और इसी दौरान तेज हवाएं भी चल सकती हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून के अगले 10 दिनों में उड़ीसा, झारखंड, पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों और बिहार में पहुँचने का अनुमान है। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून मध्य अरब सागर, कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों, गोवा, महाराष्ट्र के कुछ हिस्से, कर्नाटक के अंदरूनी हिस्से, तेलंगाना के कुछ हिस्से और आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में और मध्य प्रदेश, बंगाल की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के पूर्वोत्तर हिस्सों तक पहुँच चुका है। वहीं कोरोना महामारी से बचाव के लिए देश भर में वैक्सीनेशन का अभियान चल रहा है। रोजाना लाखों लोगों को कोरोना का टीका लगाया जा रहा है। लाभार्थी वैक्सीनेशन स्लॉट बुक करने के लिए कोविन पोर्टल और ऐप पर रजिस्टर कर रहे हैं। हालाँकि अब लोगों को कोविन पोर्टल और ऐप पर रजिस्टर करने के दौरान कैप्चा दर्ज नहीं करना पड़ेगा। इसके साथ ही अब पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया भी तेज हो गई है। कोविन पोर्टल और ऐप पर रजिस्टर करने के दौरान अब लाभार्थियों को एक चार डिजिट का कोड दिया जा रहा है, जो उन्हें अपने निर्धारित टीकाकरण केंद्र पर दिखाना होता है। इसके बाद ही कैप्चा दर्ज करने के स्टेप को रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया से हटा दिया गया है। हाल ही में ऐसी कुछ रिपोर्ट सामने आई थी कि प्रोग्रामर कोविन का उपयोग करने वाले दूसरे यूजर से पहले स्लॉट बुक करने और कैप्चा को बाईपास का तरीका खोज चुके हैं, जिसके बाद चार डिजिट का कोड जारी करने की प्रक्रिया को इसमें जोड़ा गया था। इससे रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में भी की जा रही है और हेरफेर पर लगाम कसने में भी मदद मिली है। देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार पर ब्रेक लगता दिखाई दे रहा है। अब भारत में पिछले दो महीने में सबसे कम नए केस सामने आए हैं। वहीं कोरोना मरीजों के स्वस्थ होने की राष्ट्रीय दर यानी रिकवरी रेट तिरानबे प्रतिशत से अधिक है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक कोविड मरीजों के स्वस्थ होने की संख्या करीब पच्चीसवें दिन रोज आने वाले नए पॉजिटिव मामलों से अधिक है। वर्ल्डोमीटर के मुताबिक देश में बीते 24 घंटे में एक दशमलव एक चार लाख नए कोरोना केस सामने आए हैं, जबकि 2600 से अधिक कोरोना मरीजों ने दम तोड़ा है। आपको बता दें कि एक दिन पहले जारी आंकड़ों के मुताबिक भारत में कोरोना के एक दशमलव दो जीरो लाख नए केस सामने आए थे और जबकि 3,380 कोरोना मरीजों की मौत हुई है। कोरोना वायरस के प्रकोप से अब धीरे-धीरे राहत मिलती दिखाई दे रही है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पिछले कई दिनों से कोविड 19 के नए मामले में कमी आई है। इस बीच दिल्ली में शनिवार को पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के 414 नए मामले सामने आए हैं और 60 मरीजों की मौत हुई है। वहीं कोरोना से एक मरीज ठीक हुए हैं। इस समय राजधानी में कोरोना का पॉजिटिविटी रेट जीरो दशमलव तिरपन फीसदी है। वहीं दिल्ली में कोरोना के एक्टिव मामलों की संख्या छह हजार सात सौ इकतीस है। बढ़ते अगली खबर की ओर, एंबुलेंस चालक अब मरीजों से मनमाना किराया नहीं वसूल सकेंगे। परिवहन विभाग ने मोटरयान अधिनियम यानी उन्नीस सौ अट्ठानबे की धारा सड़सठ के तहत निजी अस्पताल एंबुलेंस की किराए की दर निर्धारित कर दी है। तय से अधिक किराया लेने पर एंबुलेंस का पंजीकरण और चालक का ड्राइविंग लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा। साथ ही डीएल भी दोबारा नहीं बनेगा। परिवहन विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक टाइप ए श्रेणी के तहत मेडिकल फर्स्ट एड सस्पॉन्डर एंबुलेंस के पहले 10 किलोमीटर के लिए पाँच सौ रुपए और 10 किलोमीटर के बाद 10 रुपए प्रति किलोमीटर दर निर्धारित की गई है। वहीं श्रेणी बी में रोड एम्बुलेंस पेशेंट ट्रांसपोर्ट के पहले 10 किलोमीटर के लिए एक हजार रुपए और इसके बाद 20 रुपए प्रति किलोमीटर किराया इसका तय किया गया है।
सिख संगठनों ने आज ऑपरेशन ब्लू स्टार की तैंतीसवीं बरसी मनाने के लिए कई कार्यक्रमों की योजना बनाई है। आपको बता दें कि सेना ने साल उन्नीस सौ चौरासी में स्वर्ण मंदिर परिसर में छिपे आतंकवादियों को बाहर निकालने के लिए 6 जून को सैन्य अभियान चलाया था। इस बीच पंजाब सरकार ने पूरे राज्य में सुरक्षा कड़ी कर दी थी और अमृतसर में सुरक्षा ज्यादा कड़ी की है, जहां स्वर्ण मंदिर है। अमृतसर कमिश्नरेट पुलिस ने कहा है कि शहर भर में निगरानी रखने के लिए 6000 से अधिक पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। पुलिस ने गुरुवार को हॉल गेट से हेरिटेज स्ट्रीट तक फ्लैग मार्च किया है, जो स्वर्ण मंदिर की ओर जाता है। सिखों की सबसे बड़ी धार्मिक संस्था शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने पिछले हफ्ते कहा था कि वह इस साल ऑपरेशन ब्लू स्टार की बरसी पर गुरु ग्रंथ साहिब के गोलियों से भरे पवित्र स्वरूप को प्रदर्शित करेगी और उस समय गर्भगृह में स्थापित स्वरूप पर उन्नीस सौ चौरासी में सेना की कार्रवाई के दौरान एक गोली भी लग गई थी। बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने शनिवार को पार्टी के महासचिवों और विभिन्न मोर्चों के अध्यक्षों के साथ संगठन और 2022 में होने वाले पांच राज्यों के चुनावों पर व्यापक मंथन किया है। जेपी नड्डा के घर पर सुबह 11 से शाम साढ़े पांच बजे तक चले बैठकों के दौर में पार्टी के सभी महासचिव मौजूद रहे। इस बीच पार्टी के पांचों मोर्चों के राष्ट्रीय अध्यक्षों ने भी बैठक में हिस्सा लिया और मोर्चों के कामकाज की जानकारी दी। सूत्रों के अनुसार इस बैठक में कोरोना काल में देश भर में चलाए जा रहे विशेष अभियान सेवा ही संगठन कार्यों के फीडबैक पर चर्चा हुई और पांच विधानसभाओं के चुनावों के नतीजों की समीक्षा भी की गई है। वहीं बैठक में इसके अलावा केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं का बीजेपी शासित राज्यों के अलावा अन्य राज्यों में मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के गरीब कल्याण योजनाओं को और मोदी सरकार की उपलब्धियों को ग्राउंड जीरो तक संगठनात्मक प्रोग्रामों के जरिए जनता के बीच ले जाने की रणनीति पर चर्चा हुई। बीजेपी कोरोना की दूसरी लहर की शुरुआत से ही सेवा ही संगठन के जरिए देश भर में राहत और सहायता कार्य करे और भविष्य में कोरोना संकट के समय तैयार रहें। पार्टी को अगले साल की शुरुआत में ही उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब के चुनाव में जाना है। इसके बाद भी कई राज्यों के चुनाव होने वाले हैं, जिनमें गुजरात भी शामिल है। इसके साथ संगठनात्मक कार्यों को भी तेज करने के लिए लंबी चर्चा हुई है। वहीं महाराष्ट्र के वसई कोर्ट ने शनिवार को टेलीविजन अभिनेता पर्ल वी पुरी को 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। अधिकारियों ने जानकारी दी है कि बता दें आपको कि दो साल पहले पांच साल की बच्ची से छेड़छाड़ और दुष्कर्म के आरोप में शुक्रवार देर रात गिरफ्तार किए गए पुरी को वसई सत्र न्यायालय की न्यायाधीश अदिति कदम के समक्ष पेश किया गया। उन्होंने पुरी को चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में दे दिया है। पुरी की जमानत की अर्जी दायर करने की संभावना है, जिस पर सोमवार को अदालत में सुनवाई होगी। इकतीस वर्षीय नागिन थ्री अभिनेता को मीरा भायंदर वसई विरार पुलिस कमिश्नरेट ने आईपीसी सेक के आरोपों को लागू करते हुए बुक कर दिया है। फिलहाल की बुलेटिन में इतना ही। देश की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Prime Tv.